Good morning all of you, कैसे सभी। तो आज की वीडियो में हम करेंगे मोस्ट इम्पोर्टेंट कंप्यूटर के क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा ये पार्ट है, ये पार्ट एक रहेगा कंप्यूटर का, जिसमें आपके ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे। तो आप देख सकते हैं कि बीस क्वेश्चन में से आपको कितने आते हैं। अगर आप हरियाणा में कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो दोस्तों आपके कंप्यूटर से लगभग दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो आपके लिए रहने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा, कंप्यूटर के आविष्कारक कौन है? तो कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? तो ये किया था चार्ल्स बेबेज ने। राइट आंसर होगा हमारा सी, चार्ल्स बेबेज। प्रश्न नंबर दो है, सबसे पहला कंप्यूटर का नाम क्या था? तो जो सबसे पहले जो कंप्यूटर बना था उसका क्या नाम था? सही उत्तर है बी, एनिएक। प्रश्न नंबर तीन है, आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई थी? तो आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम हुई थी उन्नीस सौ छियालीस के अंदर। राइट आंसर होगा हमारा सी। कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब आई थी? तो इस क्वेश्चन का हमारा सही उत्तर होगा डी, उन्नीस सौ साठ के अंदर महान क्रांति आई थी। कंप्यूटर का हिंदी में नाम क्या होता है? या बी, संगणक। तो कंप्यूटर को हिंदी में संगणक के नाम से जानते हैं। कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दो दिसंबर को। राइट आंसर होगा डी। फ्रेंड्स, यदि आपको क्वेश्चन अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें। सीपीयू का पूर्ण रूप क्या होता है? तो सीपीयू का जो पूर्ण रूप होता है वो क्या होता है? इस क्वेश्चन का हमारा सही उत्तर होगा ए, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के नाम से इसको जानते हैं। इनमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? तो इन चारों में से कौन सा है जो एक सर्च इंजन नहीं है? तो इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर होगा डी, वोल्फ्रम अल्फा, जो एक सर्च इंजन नहीं है। बाकी गूगल, याहू और बिंदु ये तीनों ही सर्च इंजन है। प्रश्न नंबर नौ है, निम्न में से कौन इनपुट इकाई है? तो इनपुट इकाई के रूप में किसे जानते हैं? राइट आंसर होगा माउस, कीबोर्ड, स्कैनर। तो ये तीनों ही एक इनपुट इकाई का रूप है। राइट आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी। एक किलो वाइट कितने वाइट के बराबर होते हैं? तो फ्रेंड्स, जो एक के बी होती है वो कितने वाइट के बराबर होती है? ये होती है एक हज़ार चौबीस वाइट के बराबर। राइट आंसर ए होगा हमारा। प्रश्न नंबर ग्यारह है, एक मेगावाइट में कितने वाइट के बराबर होते हैं? तो फ्रेंड्स, एक एम बी के अंदर कितने वाइट होते हैं? ये होते हैं एक हज़ार चौबीस के बी। राइट आंसर होगा हमारा ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, एक गीगाबाइट में कितने बाइट के बराबर होते हैं? तो फ्रेंड्स जो एक जीबी होती है उसमें कितने गीगाबाइट होते हैं? तो ये होते हैं दोस्तों, राइट आंसर होगा हमारा बी, एक हज़ार चौबीस एम बी के बराबर होता है। प्रश्न नंबर तेरह है, कंप्यूटर में प्रयुक्त आईसी चिप बनते हैं। जो आईसी चिप होते हैं वो कंप्यूटर में वो किसके बने होते हैं? तो ये बने होते हैं, इस क्वेश्चन का हमारा सही उत्तर होगा डी, सिलिकॉन से। प्रश्न नंबर चौदह, इंटरनेट के पते में पद एच टी टी पी का सही विस्तृत रूप क्या होता है? तो दोस्तों जो कंप्यूटर के अंदर एच टी टी पी होता है, इसका जो फुल फॉर्म होता है, जो इसका पूर्ण रूप होता है वो क्या होता है? तो इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर होगा D, hyper text transfer protocol के नाम से इसको जानते हैं। प्रश्न नंबर पंद्रह, किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त बा, जो भाषा प्राय कौन सी होती है? तो बच्चों के द्वारा जो कंप्यूटर में उपयोग में लाई जाने वाली भाषा है वो कौन सी होती है? सही उत्तर है सी, लोगो भाषा। प्रश्न नंबर सोलह है, एक सुवाहा निजी कंप्यूटर जो आपकी गोद में रखने लायक होता है वह क्या कहलाता है? तो दोस्तों उसको कहा जाता है नोटबुक कंप्यूटर। वो प्रश्न नंबर सत्रह है, कोडांतरक एक प्रोग्राम है, वह निम्नलिखित में से किसमें है, किससे प्रोग्रामों का रूपांतरण है? तो किसके प्रोग्रामों का रूपांतरण है ये है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा हमारा डी, कोडांतरक से मशीनी तक का। प्रश्न नंबर अठारह, मल्टी प्रोसेसिंग होती है, तो मल्टी प्रोसेसिंग क्या होती है? इस क्वेश्चन का हमारा सही उत्तर होगा एक से अधिक प्रोसेसर द्वारा। प्रश्न नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित में से ऑप्टिकल मेमोरी है, तो कौन सी एक ऑप्टिकल मेमोरी होती है? राइट आंसर होगा C D ROM, compact disc read only memory, जो कि एक ऑप्टिकल मेमोरी के रूप में जानते हैं। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बीस है, सीपीयू में कंट्रोल, मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होता है? तो सीपीयू का जो तीसरा भाग होता है वह होता है अर्थमेटिक लॉजिक। तो फ्रेंड्स राइट आंसर होगा हमारा डी। तो दोस्तों जो सीपीयू होता है उसको कंप्यूटर का दिमाग के नाम से भी जानते हैं या उसको मस्तिष्क कहते हैं। और जो ये सीपीयू होता है ये एक माइक्रोचिप होती है। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे ट्वेंटी क्वेश्चन। क्वेश्चन आपको कैसे हमें ज़रूर बताएं, और यदि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को आप लाइक करें, और अगर यदि आप चाहते हैं कि हम इसका नेक्स्ट पार्ट भी लेके आएँ तो प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर, ताकि हमें मोटिवेशन मिले और हम आपके लिए अच्छे अच्छे क्वेश्चन की वीडियो लेके आएँ। और फ्रेंड्स हम हरियाणा जीके के लिए सीरीज शुरू कर रखी है, जिसके अंदर हम चौदह पार्ट तो करवा चुके हैं। यदि आपने वो नहीं देखी है तो वो जाके ज़रूर देखें। और दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.